Hi guys, मैं हूँ सुरभि और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। तो welcome guys, कैसे हैं आप सब? I hope so सब अच्छे होंगे आप। और आज मैं आपके आई हूँ पुरानी सी चूड़ियाँ जो मेरे किसी काम की नहीं थी। एक्चुअली मीना भी उठ गया है और बिल्कुल मतलब बस टूटी नहीं है और किसी भी यूज़ में नहीं है, एक दो चूड़ियाँ रह गई थी। और ये है मेरे पास पुरानी जूट की रस्सी, कुछ इस तरह से मिक्सेस रखी हुई थी, तो मैंने आज सोचा क्यों ना इसका DIY किया जाए। और ये है मेरे पास कपड़ा चिपकाने का फैब्रिक और ये ऊन। एक्चुअली आपको लग रहा होगा कि ये ऊन ऐसी कैसी इकट्ठी रखी है। एक्चुअली क्या है, मेरी छोटी बेटी थी तो उसने पूरी ऊन को खोल दिया तो वो इस तरह से गुच्छा बन गया। तो मैंने सोचा क्यों ना DIY बनाती जाऊँ, तब मैं इसको खोल लूँगी। और ये मैं अपने छोटे मोती का भी यूज़ किया इसको डेकोरेट करने के लिए। चलिए जल्दी से अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिया, जिससे कि मेरी कोई नेक्स्ट वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको फैब्रिक लगा के चूड़ी को अच्छे से कवर अप कर लूँगी, जिससे पता नहीं चलेगा मेरी चूड़ी कैसी है। और कलर, मतलब मैंने डिफरेंट चूड़ी ली है क्योंकि एक जैसी नहीं, बिल्कुल ख़राब चूड़ियाँ थी, इसलिए सबके कलर अलग अलग हैं। और इस जूट की रस्सी से मैं अच्छे से अच्छे से कवर अप कर लूँगी। अगर बहुत से ना ऊन से भी बना सकते हैं आप, लेकिन मैंने जूट की रस्सी से बनाया क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा मतलब इसको यूज़ करना था जूट की रस्सी का। इससे भी काफ़ी अच्छा लगता है घर डेकोरेट किया जाए। देखिए इस तरह से बिल्कुल कवर अप हो गई है, पता नहीं चले चूड़ी कैसी है हमारी। तो इस तरह से मैंने और भी कई बनाई हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैं इसको वॉल डेकोरेट करने के लिए, हैंगिंग के लिए बनाऊंगी। अब इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। डेकोरेट करने के लिए देखिए मैंने इस तरह से इसको मैं उठा लेती हूँ और इसके लिए मैंने ये ऊन जो है मैंने इसकी कटिंग करके इस तरह से मैं फ़ोल्ड करूँगी। छोटा सा, मतलब मैंने अपने हाथों से ही फ़ोल्ड किया है इस तरह से, और बीच में बीच में मैं गांठ बांध लूँगी। ये मेरे पास शाइनिंग वाली ऊन रखी हुई थी जो मैंने पहले भी DIY किया था, तो मैंने इस तरह से इसको फ़ोल्ड करके इस तरह से मैं काट के दोनों साइड से और इसका फ्लावर सा बना के इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा है ये गोल कटिंग कर लूँगी मैं इसकी और साइड से, तो ये एक अच्छा सा फ्लावर सा लगेगा गोल, एकदम गोल शेप में आ जाएगा इस तरह से साइड की। और ये मेरे पास शाइनिंग वाली ऊन रखी हुई थी तो मैंने उसका ही बनाया। मतलब कोई भी कलर की आपके पास हो आप उससे बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा वॉल डेकोरेट लगता है, सिंपल सा, बहुत ही खूबसूरत सा। तो ये देखिए इस तरह से। और मेरे पास जो चूड़ियाँ हैं मैं इस तरह से इसको अब जॉइंट कर लूँगी। जॉइंट मैंने जूट की जो रस्सी है मैंने उसी से जॉइंट किया है। तो ये देखिए इसे आप फैब्रिक लगा के भी कर सकते हैं। मैंने इसको इस तरह से बांध लिया था।
और बाकी के भी मैं इस तरह से ही इसको बाँध लूँगी तो आपस में जॉइंट हो जाएंगे, खुलेंगे नहीं, एकदम फ्लावर से गोल। देखिए इस तरह से। और मैं एक्स्ट्रा की कटिंग कर लूँगी। तो ये इस तरह से मैंने इसको बांध लिया है। और अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से गोल और फैब्रिक लगा के मैंने इस पर पूरे पे नहीं लगाया, वैसे एक्चुअली मैंने जॉइंट पे किया है, जॉइंट दिखाई ना दे और हमारा खूबसूरत सा लगे इस तरह से। और बाकी मैंने इसमें सिर्फ ये मैंने तीन बनाए हैं, मैं तीन जगह ही लगाऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से फैब्रिक लगा के और ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा। देखिए इस तरह से मैंने तीन लगाए हैं। और मेरे पास ये कांच के शीशे रखे थे, तो मैंने कांच के जो शीशे जॉइंट पे ही लगाए हैं। अगर शीशे ना हो आप पे तो आप इस पर मोती भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत खूबसूरत सा लगेगा। तो मैंने शीशे और मोती दोनों का ही यूज़ करके इसको डेकोरेट किया है। मेरे पास पहले के जो मोती रखे हुए थे, मैंने पहले DIY बनाया था। और इस तरह से मैं इसकी लटकन सी बनाऊंगी और भी, मतलब ये इस तरह से मैंने कार्डबोर्ड से छोटी सी कटिंग करके और मैं इसको अच्छे से बांध लूँगी जिससे ये खुले ना, एकदम लटकन सी होती है, वो देखने में बहुत ही खूबसूरत सी लगती है। तो आप अगर ऊन का ही बनाएं वो भी अच्छा लगेगा, लेकिन जूट की रस्सी का ही हमने यूज़ किया है तो हमने सोचा क्यों नहीं आज इससे ही डेकोरेट किया जाए, तो इससे बहुत ही खूबसूरत सा लग रहा था। और एक्स्ट्रा की हम कटिंग कर लेंगे और नीचे से इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसके तीन बनाए हैं और इस तरह से हमारा डेकोरेटर, और इस तरह से मैं इसको नीचे हैंग करूँगी। इस तरह से मैंने इसको लटकाया है और जूट की रस्सी से ही। देखिए इस तरह से मैं इसको बांध के जिसे खुले ना और लटके अच्छा लगे देखने में। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने दो साइज मतलब एक जैसे ही नाप के किए थे आगे, और बीच का मैंने किया था थोड़ा बड़ा किया था तो देखने में कुछ डिफरेंस लगे इस तरह से। और ऊपर से हैंगिंग करने के लिए मैंने ये जूट की रस्सी का ही थोड़ा सा फोल्ड करके इसको गांठ बांध के और इस तरह से फोल्ड कर दिया और ये बिल्कुल हैंग करने के लिए तैयार है। तो ये देखिए देखने में बहुत ही खूबसूरत है, अच्छी शाइनिंग मारे क्योंकि हमने शीशे का यूज़ किया है, शीशे से बहुत ही अच्छा शाइनिंग आती है। और जो जॉइंट है अभी हमने धागा बांधा था तो मैंने उस पर भी शीशा लगा दिया है। मैं आपको दिखा देती हूँ कैसा लगा ये। तो ये देखिए हैंग करके ये बिल्कुल इतना खूबसूरत सा लग रहा है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। से गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।